नमस्कार मित्रों, जय धन्वंतरी। मैं Dr Naveen Gupta एक और आयुर्वेदिक जानकारी के साथ आपका इस चैनल पर स्वागत करता हूं। आज हम चर्चा करेंगे आमतौर पर घरों में उपलब्ध और कई रोगों का नाश करने वाली लहसुन के बारे में। लहसुन की उत्पत्ति के बारे में एक कथा है जिसके अनुसार किसी समय देवराज इंद्र से गरुड़ जी ने अमृत हरण कर लिया था। उस समय अमृत की एक बूंद पृथ्वी पर गिर गई। उसी बूंद से एक औषधि की उत्पत्ति हुई जिसकी जड़ में चरपरा रस, पत्तों में कड़वा रस, नाल में कसेला रस, नाल के अग्रभाग में नमकीन रस तथा बीजों में मधुर रस यानी मीठा रस था। इस औषधि में अम्ल यानी खट्टे रस को छोड़कर शेष पांचों रस मौजूद थे, इसलिए इसका नाम रसुन पड़ा, जिसे हम लहसुन कहते हैं। इसका बॉटनिकल नेम एलियम सटाइवम है। लहसुन पुष्टिकारक, वीर्यवर्धक, स्निग्ध व गर्म है। यह भग्न स्थान को जोड़ने वाला और गले को साफ करने वाला है। यह बल बढ़ने के लिए उत्तम, मेधा को हितकारी, नेत्रों को सुखदायक, आयुवर्धक है। यह हृदय रोग, पुराना बुखार, पार्श्वशूल, कब्ज, खांसी, बवासीर, वात रोग, श्वास तथा कफ को नष्ट करने वाला है। आयुर्वेद के अनुसार लहसुन सेवन के दौरान व्यायाम, धूप में अधिक रहना, गुस्सा करना, दूध व गुड़ का सेवन करना अहितकर है, इसलिए ये सब नहीं करना चाहिए। मित्रों, अब बात करते हैं लहसुन के कुछ सरलता से किए जा सकने वाले औषधीय प्रयोगों की। लहसुन को पुदीना, जीरा, धनिया, काली मिर्च और सेंधा नमक के साथ चटनी बनाकर सेवन करते रहने से ब्लड प्रेशर व कोलेस्ट्रॉल का लेवल सामान्य रखने में सहायता मिलती है। कमर दर्द, जोड़ दर्द, आमवात, लकवा आदि में भी लहसुन काफ़ी लाभदायक है। ऐसी स्थिति में लहसुन को तिल के तेल के साथ खाने या लहसुन और उड़द के बड़े बनाकर तिल के तेल में तलकर रोग व रोगी की स्थिति को देखकर आवश्यकता अनुसार खाना लाभकर है। वात रोग में लहसुन को तिल या सरसों के तेल में पकाकर उस तेल से नियमित मालिश करते रहने से दर्द में काफ़ी आराम मिलता है। पाचन संबंधी समस्याएं जैसे भूख की कमी, अजीर्ण, अफारा, पेट दर्द आदि में लहसुन, धनिया, अदरक, दाख, चीनी और सेंधा नमक की चटनी बनाकर खाना काफ़ी फायदेमंद है। जुकाम, खांसी व बढ़े हुए कफ की स्थिति में लहसुन का रस, अदरक का रस और शहद साथ में मिलाकर सेवन करने से काफ़ी आराम होता है। इसमें चार पांच लहसुन की कलियों को सीधे भूनकर खाने से भी काफ़ी लाभ होता है। इसके अलावा दाद होने पर लहसुन का रस दांत पर लगाने से दांत ठीक होने लगता है, पर इस प्रयोग में रस लगाने से त्वचा में थोड़ी जलन होती है, इसलिए सुकोमल प्रकृति के व्यक्ति यह प्रयोग न करें। खून को पतला बनाए रखने के लिए भी लहसुन को कारगर माना जाता है, इसलिए जिन लोगों में सर्जरी हुई है या उन्हें रक्त स्राव यानी खून बहने की समस्या हो, उन्हें लहसुन के सेवन से बचना चाहिए। आशा करता हूँ मित्रों आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार।